सो गाइस, 15-16 जून को फरीदाबाद ब्रांच में CA students mega conference होने जा रही है, जिसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो 31 मई तक एंड हो जाएगी। वहाँ पे बहुत सारे गेस्ट आने वाले हैं और वहाँ पे मैं भी आने वाला हूँ एज अ वॉलंटियर। अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, मुझसे बात करना चाहते हैं, या फिर अगर आप फरीदाबाद के आसपास रहते हैं या फिर अगर दूर भी रहते हैं यार, तो यार दो दिन की बात है, आज वह वहाँ पे बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। वहाँ पे डांस परफॉर्मेंसेस भी होने वाली है, वहाँ पे कल्चरल नाइट, डीजे नाइट भी होने वाली है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहाँ पे क्लिक करके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है। और रेफरेंस में आप मेरा नाम डाल सकते हो Shubham Gupta, ताकि पता चल जाए कि मेरे नाम से कितनी रजिस्ट्रेशन आई हैं। सो, अब बढ़ते हैं कि यार CA foundation 25 दिन में क्लियर हो सकता है क्या? So my answer is yes, definitely हो सकता है। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपने टाइम की बात करूँ तो यार जब मैं CA foundation में था तब मैं भी ऐसे ही था कि कभी पढ़ता था कभी नहीं पढ़ता था, और तभी तभी ना फर्स्ट लॉकडाउन आया था, तो आपको भी पता है कि कितना आलस, कितना आलसी टाइम था वो, ठीक है। तो फिर जब फाउंडेशन एग्ज़ाम्स आए तो मैं एक डेढ़ महीने पहले मैं बहुत सीरियस हो गया था। मैं मतलब आठ दस घंटे पढ़ने लग गया था रोज़ के। मैंने एक कॉर्नर पकड़ लिया था और मैं वहीं बैठ के अपना पढ़ता रहता था। आपने CA foundation के स्टडी व्लॉग्स में भी देखा होगा। और अब तो CA foundation और इंटरमीडिएट के साल में तीन बार एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। सो मतलब आईसीएआई खुद चाहते हैं कि आप जल्दी से जल्दी क्लियर करो। थोड़ा अपना आईसीएआई की पॉइंट ऑफ व्यू से समझो कि उन्होंने क्यों तीन बार किया एग्जाम, ताकि आप जल्दी जल्दी क्लियर कर सको और आपको ज़्यादा चांस मिल सके क्लियर करने का। तो मैं इस वीडियो में मैं ये नहीं बताने वाला कि आपको हर एक सब्जेक्ट कैसे कैसे पढ़ना है, because ये सब चीज़ें ना टीचर्स ज़्यादा बेहतर बता पाएंगी, because मेरी इसमें एक्सपर्टीज़ नहीं है। मैं आपको ये बताऊँगा कि कौन कौन सी ऐसी पाँच चीज़ें हैं जिसके बिना आप CA foundation कभी भी क्रैक नहीं कर पाओगे, कभी भी। So without wasting any time, let's go. Tip number one, आपको सारे सब्जेक्ट्स को प्रायोरिटी देनी है। मैंने ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स देखे हैं जो कि फॉर एग्जांपल किसी को अगर मैथ्स बहुत ज़्यादा पसंद है तो वो सिर्फ मैथ्स ही करते रहेंगे, मैथ्स ही करते रहेंगे, बाकी रेफरेंस बुक से क्वेश्चन उठा के सॉल्व करते रहेंगे, हर एक क्वेश्चन को लिख लिख के सॉल्व करते रहेंगे, M T Ps, R T Ps, previous year question सिर्फ उसी के लगाते रहेंगे। मैं आपको बताता हूँ, आपके अगर तीन सब्जेक्ट में सिक्सटी प्लस भी आ गए ना, और अगर आपके एक सब्जेक्ट में फोर्टी से कम आ गए ना, तो वो आप फेल हो, आपको सारे एग्जाम्स दोबारा देने पड़ेंगे। और CA foundation में क्या होता है, एग्जाम्पशन का क्राइटेरिया भी नहीं होता कि अगर सिक्सटी प्लस आ गए तो वो आपको नहीं देने पड़ेंगे, आपको सारे एग्जाम्स देने पड़ेंगे। सो प्लीज़ आपको सारे सब्जेक्ट्स को प्रायोरिटी देनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने अपना कोई फेवरेट सब्जेक्ट आप उसमें पढ़ते गए और बाकी के, फॉर एग्जांपल किसी को लॉ बहुत बोरिंग लगता है तो आपने लॉ को टच भी नहीं करी है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, बिल्कुल नेग्लेक्ट नहीं करनी चाहिए। आपको बोरिंग लगती है ठीक है, बहुतों को लगती है बोरिंग, तो उसको एकदम हटाना नहीं है, मन मार के आपको थोड़ा बहुत तो प्रिपेयर करना ही करना है, because चालीस अगर आपके नहीं आ पाए ना तो आप फेल हो जाओगे CA foundation में। तो आपको सारे सब्जेक्ट्स को प्रायोरिटी देनी है। ये थी tip number one. Tip number two, revisions, revisions, revisions. Revisions बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। I know कि सारे टीचर्स यही बोलते होंगे, पर यार सारे टीचर्स बोलते हैं तो कुछ सोच के बोलते होंगे ना। So revisions is the key to clear any exam.
Not even CA foundation, any exam. मुझे एक सीनियर ने बात बोली थी, एग्जाम्स में ना पास होने के लिए इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम कितने टाइम से पढ़ रहे हो, बल्कि इससे फ़र्क पड़ता है कि तुम्हें एग्ज़ाम टाइम में कितना याद रहा। और ये बात ना तभी समझ आती है जब आपने खुद वो चीज़ एक्सपीरियंस करी हो। फॉर एग्जांपल, कोई बच्चा है जो कि दो तीन महीने से CA foundation की प्रिपरेशन कर रहा है और एग्ज़ाम टाइम तक उसने कुछ भी रिवाइज़ नहीं किया जो उसने स्टार्टिंग में पढ़ा था, तो जब वो दोबारा उठाएगा ना, उसको सब कुछ नया नया लगेगा। उसको लगेगा कि यार ये तो मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ। और लास्ट मोमेंट पे तो रिविजन्स होती भी नहीं है। रिविजन्स लास्ट मोमेंट में तो इतनी हड़बड़ाहट होती है कि जो हमें भूला हुआ है ना, तो वो हम सोचते हैं कि वो हम छोड़ ही दें, जो हमें याद है अभी उसी को हम रिवाइज कर लें। तो जितनी ज़्यादा रिविजन्स करोगे उतना ज़्यादा चांसेस हैं आपके क्लियर होने के, because revision is the key. मैं दोबारा बोल रहा हूँ, रिवीजन is the key. जितनी ज़्यादा रिविजन्स करोगे उतना ज़्यादा बेटर है। मुझे अभी भी याद है जब मैं ट्वेल्थ में था तो मैंने ना अकाउंट्स के ना एक शीट बनाई थी जिसमें सारे एडजस्टमेंट लिख रखे थे कि अगर ये एडजस्टमेंट आया तो ये ये इसका वो होगा, क्या बोलते हैं उसको, सॉल्यूशन होगा, कि यहाँ पे इफेक्ट आएगा, यहाँ पे इफेक्ट आएगा। तो मैंने एक शीट बनाई थी, मैंने नोटबुक पे नहीं लिखा था, मैंने एक शीट बनाई, उसको ना फोल्ड करके रख लिया। तो जब भी मैं किसी शादी वगैरह में जाता था तो जो ट्रैवलिंग टाइम होता है ना कार वगैरह में, तो वहाँ मैं शीट खोल के पढ़ता रहता था, या फिर शादी के अंदर ही कभी कहीं टाइम मिल गया तो मैं शीट खोल के रिवाइज़ कर लेता था। अब ऐसा तो नहीं कि हम शादी में जाएँ और हम बुक्स खोल के बैठ जाएँ टेबल पे कि यार मेरे को तो पढ़ना है, बल्कि सारे हंसेंगे आप पे। अब मेरे टाइम में तो मैंने नोट्स हाथ से प्रिपेयर किए थे, पर मैं आपके लिए बहुत ही तगड़ी चीज़ लेके आया हूँ। यहाँ मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा रैंशो रिवीजन के फ्लैश कार्ड्स, जो कि एक पाम के बराबर है। मतलब आप इन फ्लैश कार्ड्स को ना अपने पॉकेट में कैरी कर सकते हो, आप कहीं भी ले जा सकते हो, मतलब इतने छोटे छोटे से हैं और इसमें सारा सिलेबस कवर हो जाता है। इसमें सारे के सारे फॉर्मूलाज, ट्रिक्स, कॉन्सेप्ट सारे के सारे ना कंसाइज फॉर्म में आपको प्रेजेंट करके दे रखे हैं और इसमें कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जो कि मिसिंग होगा, सारे के सारे टॉपिक्स कवर्ड है। तो इन फ्लैश कार्ड्स को पढ़ के आप मल्टीपल रिविजन्स कर सकते हो, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि रिवीजन इज़ द की. और सबसे अच्छी बात है ये कलरफुल है। ये फ्लैश कार्ड जो है वो हाईली एजुकेटेड फैकल्टीज़ ने बनाया है, मतलब चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ने बनाया है, प्रॉपरली एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए हैं, कोई ऐसा नहीं है कि हमने सिर्फ कॉपी पेस्ट कर दिया। और और सारे के सारे फ्लैश कार्ड्स आईसीएआई के स्टडी मटेरियल द्वारा ही बनाए गए हैं। तो अभी तो सिर्फ quantitative aptitude and business laws के हैं अवेलेबल, पर जल्द ही ये अकाउंटेंसी एंड इकोनॉमिक्स ये भी लॉन्च करने वाले हैं। यार एक बात बताऊं, सिर्फ सिक्स डबल नाइन की ये दोनों मिल रहे हैं और वो भी कलरफुल। इससे ज़्यादा तो आप एक मूवी में खर्च कर देते हो एक टिकट में। ये तो फिर भी आपके करियर का सवाल है, तो यार इसमें तो कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। तो मैंने लिंक्स जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप जल्दी से जल्दी जाके परचेस कर लो। और अगर आप इंडिविजुअल सब्जेक्ट का परचेस करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। दो तीन दिन में आपके घर डिलीवर भी हो जाएगा और जल्दी से जल्दी अपनी रिविजन्स स्टार्ट कर दो। So tip number three is do high weightage chapters first. बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलेंगे कि भैया एबीसी एनालिसिस से आज तक किसी का फ़ायदा हुआ है? तो अगर एबीसी एनालिसिस से किसी को फ़ायदा हुआ हो या ना हुआ हो, एक कॉन्फिडेंस ज़रूर आता है प्रिपरेशन में। एबीसी एनालिसिस से क्या होता है, जब हम वेटेज जब हम हाई वेटेज चैप्टर्स पहले करते हैं ना, तो एक यार कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है, कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है जिसकी वजह से हमें लगता है कि चल ये चंक तो ख़त्म हो गया, अब सिर्फ माइनर चैप्टर्स रहते हैं, वो अगर छूट भी जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हाँ, हालांकि मेजर चैप्टर्स तो कंप्लीट हो गए ना। तो इससे क्या होता है, एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है कि यार हाँ मोटे मोटे चैप्टर्स कंप्लीट हो गए हैं। और एम एस धोनी सर ने भी एक बात बोली थी कि a confident guy is far better than a talented guy who is under confident. आपको पास होने के लिए सौ में से सौ नहीं चाहिए, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, आपको पास होने के लिए सौ में से सौ नहीं चाहिए, आपको सिर्फ 50 मार्क्स चाहिए क्लियर करने के लिए पर सब्जेक्ट। तो अगर आप 50 टू 60 परसेंट भी सिलेबस अच्छे से प्रिपेयर करते हो ना विथ मल्टीपल रिवीजन्स, तो कोई माइका लाल नहीं है कि आपको पास होने से रोक सके। मान लो आपने 50 टू 60 परसेंट सिलेबस अच्छे से कर लिया, अब MCQs भी तो होंगे ना, और MCQs में कोई negative marking भी नहीं होती, तो आपको अगर आए या ना आए आप गैस तो कर ही सकते हो ना। और साथ ही साथ आप इतने बेवकूफ़ तो हो नहीं कि आपको बाकी पेपर आता ही नहीं होगा, आप कुछ ना कुछ तो लिख कर आ ही सकते हो ना अपनी कॉन्सेप्ट के हिसाब से, जितना आपने पढ़ा उसके हिसाब से। तो ऐसा है, अगर आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं भी हुआ ना तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, किसी का कंप्लीट नहीं होता, वो बस हमें लगता है कि हमारा सिलेबस कंप्लीट नहीं है तो हम पास नहीं हो सकते, इसलिए हम अटैम्प्ट स्किप कर देते हैं, नेक्स्ट अटैम्प्ट में देखेंगे। आपका जितना सिलेबस कंप्लीट हुआ है उसी को ही आप रिवाइज करते रहो, अगर टाइम है तो न्यू टॉपिक्स भी करते रहो। अगर आपके पास टाइम बहुत कम है तो आप मैराथन यूज़ करो, आप मैराथन्स देखते जाओ, उसमें जो सर ने कॉन्सेप्ट्स बताए हैं उनका स्क्रीनशॉट मारते रहो, ठीक है। अब नोट्स बनाने का तो टाइम है नहीं, तो स्क्रीनशॉट मारते रहो। एग्जाम टाइम में आप वही स्क्रीनशॉट्स रिवाइज कर लेना फटाफट कि यार ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, आप ऐसे ऐसे फटाफट रिवाइज करो। और फ्लैश कार्ड्स आप मंगा लेना, फ्लैश कार्ड से आपकी रिवीजन फटाफट हो जाएंगी। तो ऐसे करना है आपको revision. So tip number four is unfollow all the unnecessary people जो कि आपकी लाइफ में कुछ भी वैल्यू ऐड नहीं कर रहे। It's high time guys. तो उन सारे इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर्स, उन सारे यूट्यूब क्रिएटर्स को जो कि आपके लाइफ में कोई वैल्यू ऐड नहीं कर रहे, जो कि सिर्फ आपका टाइम वेस्ट कर रहे हैं, सिर्फ एंटरटेनिंग वीडियोस बना रहे हैं, ढुमका लगा रहे हैं, उनको देख के आपको क्या मिलेगा? आपको सारे ऐसे लोगों को अनफॉलो कर देना है, एटलीस्ट एग्जाम्स तक तो आप अनफॉलो कर दो। आपको लगता है यार पाँच दस मिनट अगर मैंने एंटरटेनमेंट वीडियो देख भी ली तो क्या ही जा रहा है। सच बताओ, जब आप कॉमेडी वीडियो देखते हो तब आपको सच में रिफ्रेशिंग फील होता है या फिर आपको और थकान होती है मेंटली, आपको नींद आने लगती है? सच बताना, नींद आने लगती है ना। और अगर आपके फ़ोन में गलती से एक रील आ गई जो ये बोले, मतलब सिग्मा मेल लगा के कि आप बताओ कि दुनिया में इतने सारे अरबपति हैं, उनमें से कितने पढ़े लिखे हैं? कोई भी नहीं। जो उनके अंडर काम कर रहे हैं वो है पढ़े लिखे, उनको है नॉलेज। तो इसका मतलब क्या, बिजनेस चालू कर दो।
अगर ऐसा होता ना तो सारे अनपढ़ लोग ना आज अरबपति होते। भाई बिजनेस चालू करना भी हलवा नहीं है, बच्चों का खेल नहीं है। बिजनेस चालू करने में यार प्रैक्टिकल नॉलेज लगती है, जो कि अभी हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है, और थ्योरेटिकल नॉलेज तो चाहिए चाहिए होती है। तो ऐसी रील से ना बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि यार ये बंदा सही तो कह रहा है, that means CA वगैरह या फिर पढ़ाई लिखाई से कुछ होता ही नहीं है। आप अगर एक कंपनी भी रजिस्टर करने जाओगे ना, आप इतने घबरा जाओगे कि भाई इतने सारी इसमें दिक्कतें होती हैं, इतने सारे इसमें टंटे होते हैं। मेक श्योर आप सही लोगों को फॉलो करो, आप अपने कमरे में ही रहो, अपने बुक्स के अराउंड ही रहो, सिर्फ एटलीस्ट 25 से 30 दिन तो यही अपना फोकस करो, सिर्फ स्टडीज़ पे फोकस करो। आपके अगर दोस्त बुलाएं कि भाई एक मिनट के लिए नीचे आ जा, बस कुछ बात करनी है, वो एक मिनट भाई एक घंटा कब बन जाएगा पता भी नहीं चलता। Fifth and the last step is strictly follow study material. मैं दोबारा बोल रहा हूँ, मैंने पुरानी वीडियोस में भी बोला है कि यार स्टडी मटेरियल को फॉलो करो, स्टडी मटेरियल को अपना बाइबल मानो, चाहे आपने सब कुछ पढ़ लिया हो या फिर अभी आपने नहीं पढ़ा हो। मैं स्ट्रिक्टली बोलूँगा कि आईसीएआई मॉड्यूल को फॉलो करो, because जो एग्ज़ाम आता है वो सिर्फ और सिर्फ आईसीएआई मॉड्यूल में से आता है, उससे बाहर कुछ नहीं आता। जो भी आंसर शीट चेक होती हैं वो सब की सब आईसीएआई स्टडी मटेरियल के हिसाब से होती हैं, सजेस्टेड आंसर्स के हिसाब से होती हैं। अब ऐसा नहीं है कि अगर आपने कोई और रेफरेंस बुक से प्रिपेयर कर लिया तो उसका मतलब वो गलत है, नहीं। आपने किसी भी रेफरेंस बुक से पढ़ा हो, आप बस ये देखो कि आईसीएआई के सारे टॉपिक्स क्या कवर्ड हैं उस बुक में, अगर नहीं है तो उसको ज़रूर से कवर करो, अगर कवर्ड है तो वेल एंड गुड, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि अगर आपके एग्जाम में कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया जो कि आपकी रेफरेंस बुक में या फिर आपके टीचर ने नहीं कराया, तो आप ये नहीं बोल सकते कि ये तो आउट ऑफ सिलेबस था या फिर ये सर ये कैसे एग्ज़ाम में आ गया, ये तो टीचर ने करवाया नहीं। अगर आईसीएआई मॉड्यूल में है तो आईसीएआई कुछ भी दे सकता है। तो आईसीएआई की मॉड्यूल को अपनी बाइबल मानो, अपनी कुरान, जो भी मानना मानो, और उसके सारे क्वेश्चन जो भी इलस्ट्रेशंस होते हैं, जो कि बैक एक्सरसाइज और MCQs भी ऐड कर दिए अब तो, वो सारे करके जाओ। सो यार ये थे कुछ 5 सुपर इंपॉर्टेंट टिप्स जो कि हर एक CA foundation स्टूडेंट को करने चाहिए जिनका अभी एग्जाम आ रहा है। और मैंने जितनी भी आज तक CA foundation related videos बनाई है ना, उन सबकी मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है with the name welcome to CA foundation, और सीए इंटरमीडिएट के लिए भी बना दी सारी वीडियोज़ की प्लेलिस्ट, तो आप उसको ज़रूर से चेकआउट करना। अगर कोई भी आपको डाउट आता है तो CA Foundation वाली प्लेलिस्ट पे जाओ, उसमें देखो कि मैंने वीडियो बना रखी नहीं बना रखी, उसको आप देख सकते हो और इसका फ़ायदा उठा सकते हो। सो यार that's it for today's video. मैंने आपको सारे रिसोर्सेज बता दिए, सारे टीचर्स बता दिए, सब कुछ टिप्स वगैरह भी दे दी। मैंने आपको यूट्यूब चैनल भी बता दिए किससे किससे आप प्रिपेयर कर सकते हो CA Foundation के लिए, जो कि मैं यहाँ पे वीडियो मेंशन कर दूंगा, आप वो चेक कर सकते हो। अब देखो अल्टीमेटली पढ़ना आपको है, फोड़ना आपको है। कभी भी अगर आप डिमोटिवेट हो रहे हो ना, तो जस्ट आपको क्या करना है, इस वीडियो के नीचे आप कमेंट करो सीए और आगे आपका नाम। आप जैसे ही वो लिखोगे ना, जैसे फॉर एग्जांपल मेरा नाम है तो सीए Shubham Gupta, वैसे आपको नीचे अपना नाम लिखना है सीए करके डैश आपका नाम।
Invest in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain.
वो लिख के आपके अंदर जो motivation आएगा ना, जो आग जलेगी ना, उससे आपको मज़ा आ जाएगा।
I ingest, I retain, possessed I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, love, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name.
तो आपको बस ये काम करना है। सो या मिलते हैं अगली वीडियो में, bye bye.
All our insecurities are on This is war with the enemy.
Think that it was meant to be.
या फिर सीए रिलेटेड कंटेंट बना रहे हैं या फिर मोटिवेशनल वीडियोस अगर आप देखते हो तो सिर्फ बैन भाई मेरे रोंगटे खड़े हो गए भाई। ये जो मैंने यहाँ पे फ्रेम्स लगा रखे हैं ना, उसमें से एक फ्रेम गिर गया और मुझे लगा कि कबूतर आ गया। ओ भाई साहब, खैर इसको हम बाद में देखेंगे।
Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester.